तुम्हारे पास नहीं आने दूगी वर्दान सुना तुम्हारी तब्यत खराब हो गई है वर्दान ठीक हो ना तुम्हारे हनीमून के तो बैंड बजगे वर्दान और पर पता नहीं क्या-क्या सोचा होगा न इस हनीमून के लिए मेरी नजर से देखो अबू जैसा सोचा था उससे भी बहुत अच्छा हो रहा है पती-पत्नी अपने हनीमून पर एक दूसरी को समझने आते हैं एक दूसरी के साथ बगफ बिताने आते और में और मले भी वही कर रहे हैं पहले मले ने मुझे बारिश से बचाया फिर साब के काटने से मेरी हर जरूरत, हर मुसीबत में मले मेरे पास थे, अबो क्या हो गया अगर हमने उस प्यार की मूरत के सामने दिया नहीं जलाया मले ने वहां मेरी जान बचा कर अपने पन का सबूत देही दिया ना मले की कंसर्न को तुम उसका प्यार समझने की कलती कर रही हो बता हर प्यार की शुरुवात कंसर्न से ही होती है अपू तुम्हें तो पता ही होगा तुम तो प्यार कर चुकी होना आपको राइट हलो हलो बोल रही हो बोली आपने जो नॉन्विच मंगाये थे वो आ गया है नहीं मैंने ये सब ओर्डर नहीं किया मैं तो वेजटेरन हूँ मैं नॉन्विच क्यों ओर्डर करूँगे ओके बाई वर्दान वो वो मैं वर्दान का हालचाल जानने आगी थी बाई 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 वर्दान बाई बाई प्लीज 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 मजे कर तक पहचालो भगवान को याद किया और शैतान हाजर और वो इसलिए क्योंकि मुझे मेरे बाद्ला लेने से प्लीज मुझे मत मारो सिथ, मैंने पोलीजbox याद मारा तुम्छाइ है तुम्हें बातला इन but नेकिल बातला लो भुझे तुम्हें दुम्हें मारा प्लीज मुझे मारो डि़ो मुझे मारो सिदार सिदार यहा है वो बृड़ मठी पात ठाट कर्वा भात स उस सब एक नाटक था इसलिए क्योंकि मैं चाहता था कि जोकर मेरे पास है और अपनी सच्चाई मेरे सामने रिवील करें और वही हुआ और यठ लेस्ट प्रड़ी जोकर हमारे परिवार के साथ अब तक जो कुछ भी हुआ है तुम्हारे उपर जान लेवा हमले मैं अपने सुमेंद्र के गुनेकार को इस तरह बचकर नहीं जाने दूगी हेलो, अच्छा हो, अभासकर भी आए गवा उन्हें कहा था कि तुम खोली नहीं खेलती हमें रंग नहीं लगाने दिया पर किसी और से रंग लगवा दिया रच्छा जी मैं थारी नौकर से, थारी जागीर ना से यह आमिर कोट है और यहां हमारी हुकुमत चलती है थारी हुकुमत आमिर कोट पर से, मारे मन पेना से, मारा मन मारे मर्जी का मालिक से मनने कौन रंग लगा सके और कौन ना लगा सके यो मारी मर्जी से और हमारी मर्जी का क्या